वीडियो शुरू करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन दी गई जो द हिंदू की तरफ से है, यानी होली का ओकेशन है तो शायद कल यानी 30 मार्च को इनका कोई एडिशन ना आए तो हमारा वीडियो भी शायद ना आ पाए। लेकिन ये पर्टिकुलरली दिल्ली एडिशन पर मेंशन की गई है, बाकी एडिशन पर ये मेंशन नहीं की गई है। लेकिन अगर दिल्ली पे मेंशन की गई तो इसका मतलब सारे एडिशन शायद ना आए। अगर दूसरे एडिशन आते हैं दिल्ली के अलावा तब हम डिस्कस करेंगे, अदरवाइज जो है वो हम परसों यानी 31 मार्च 2021 से फिर से कंटिन्यू करेंगे, कल जो है वो ऑफ रहेगा, राइट। सबसे पहले बात करेंगे केरला के अंदर इलेक्शंस भी है और केरला के अंदर एक इशू हुआ है, उसको लेकर थोड़ा डिस्कस करेंगे। केरला के अंदर पिछले दिनों में एक गोल्ड स्मगलिंग को लेकर एक केस हुआ था और उस चीज़ को लेकर जुडिशियल इंक्वायरी कर रही थी सेंट्रल जो एनफोर्समेंट एजेंसीज है। उस चीज़ के बारे में केरला गवर्नमेंट ने एक डिसीजन लिया कि उनको कहीं ना कहीं जो सेंट्रल एनफोर्समेंट एजेंसीज है उनको काम करने से एक तरीके से रोका जाए या उनको उनका जुडिक्शन जो है वो कहीं ना कहीं कंट्रोल किया जाए, रिस्ट्रिक्टेड किया जाए। उस चीज़ को लेकर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है जो सेंट्रल में सेंट्रल गवर्नमेंट कह सकते हैं या स्टेट गवर्नमेंट कह सकते हैं, उनके बीच में इश्यूज हुआ है। जैसे यहाँ पर यूनियन डिफेंस मिनिस्टर की एक स्टेटमेंट पढ़ी है, द एलडीएफ गवर्नमेंट यानी जो वहाँ पर गवर्नमेंट रूल कर ली करी है केरला के अंदर, उन्होंने ये बोला कि has committed an unconstitutional act by bringing the central law enforcement agency within the ambit of a judicial commission of inquiry, ये मेंशन किया गया। इसके जवाब में जो सीताराम येचुरी है, सेंट्रल सेक्रेटरी है सीपीआई एम यानी मार्क्सिस्ट के, the defence minister must re read the constitution, no central agency can interfere or work in any state without the concurrence of the state state concern. यहाँ पर सवाल ये है कि क्या किसी राज्य की अनुमति के बिना कोई सेंट्रल एजेंसीज या सेंट्रल एनफोर्समेंट एजेंसी जो है इस तरह के केसेस में इंक्वायरी नहीं कर सकती या एक तरीके से एनरोलमेंट नहीं हो सकती अगर स्टेट गवर्नमेंट नहीं चाहेगी तो। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये उठाया जा रहा है कि क्या ये जो फेडरल स्ट्रक्चर है या जो संघीय शासन हम बोलते हैं उसको चैलेंज करने की कोशिश की गई है। ये पॉलिटिकल एक तरीके से डिबेट हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन जो है एक सीरियस है कि अगर एक गोल्ड स्मगलिंग का एक इश्यूज़ है और जिसमें ये भी माना जा रहा है कि फॉरेन कंट्रीज़ की के साथ कहीं ना कहीं टाइज अप हुई है या फॉरेन कंट्रीज से हमने गोल्ड स्मगलिंग किया इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, तो उसकी इंक्वायरी क्यों नहीं होनी चाहिए, ये एक बड़ा सवाल है। और उसमें स्टेट गवर्नमेंट से ऊपर है देश, किसी भी राज्य से ऊपर है देश, हालांकि पॉलिटिकल चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये एक हो सकता है, ठीक है, तो वो चीज़ें होगी। इसके अलावा एलिगेशन जो है पॉलिटिकल लेवल पर जो होते रहते हैं, लेकिन यहाँ पर इंक्वायरी होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो स्मगलिंग में कोई भी लोग इन्वॉल्व हो, और उसके लिए बिल्कुल फेयर इंक्वायरी होनी चाहिए ताकि पता चले कि एग्जैक्टली हुआ क्या था और कौन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे। जो भी रिस्पॉन्सिबल हो उनके खिलाफ एक्शंस होने चाहिए। इसके बाद यहाँ पर एक आईडी के बारे में बात की जा रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है एक यूनिक आईडी के बारे में, किस चीज़ को लेकर, all plots of land by March 2022, यानी जो एक तरीके से लैंड है, ज़मीन जो है, उसको कहीं ना कहीं एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन दिया जाएगा, यूनिक आईडी दी जाएगी, जिसका नाम होगा यूएल पिन करके दिया गया है। इसका, इसके थ्रू जो है डेटाबेस को लिंक किया जाएगा और रेवेन्यू कोर्ट्स के अंदर रिकॉर्ड्स में इसको इंक्लूड किया जाएगा। ये 14 डिजिट की आइडेंटिफिकेशन नंबर होगा। इसके अंदर जो है वो लैंड रिकॉर्ड्स डेटाबेस को रेवेन्यू रिकॉर्ड्स के साथ, बैंक रिकॉर्ड्स के साथ, आधार नंबर, ये वॉलंटरी होगा आधार नंबर, यानी आपकी इच्छा आप दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं। इस, ये क्या है basically unique land parcel identification number जो है एक स्कीम होगी जो कि टेन स्टेट में इस साल लॉन्च की जाएगी। बाकी जो स्टेट और यूटी बच जाएंगे उसमें मार्च 2022 के बाद जो है रोल आउट या आसपास रोल आउट की जाएगी। और इसमें डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज इसका एक इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है रूरल डेवलपमेंट के मामले में। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि इस तरह की चीज़ें क्यों चाहिए, कि यहाँ पर बोला गया कि बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, जैसे सर्वे जो कंडक्ट किया जाता है खासकर रूरल एरिया के अंदर, वहाँ पर जो लैंड रिकॉर्ड्स होते हैं, ज़मीन के जो रिकॉर्ड्स होते हैं वो आउटडेटेड और डिस्प्यूटेड होते हैं। उस तरह की चीज़ों को रिजोल्व करने के लिए एक आइडेंटिफिकेशन होगा जो कि लॉन्गिट्यूड और लेटीट्यूड दोनों लेवल पर होगा, और लैंड पार्सल्स के थ्रू जो है डिपार्टमेंट लेवल पर डिटेल सर्वे करवाया जाएगा और जियो रेफरेंस कैडेस्ट्रल जो है मैप्स इसके लिए प्रेजेंट किया जाएगा। और इसमें वेरियस डिपार्टमेंट्स का भी इसमें कहीं ना कहीं रोल होगा, लेकिन इसमें सबसे बड़ा रोल होने वाला है डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों के लिए एक सवाल है जो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ लैंड रिसोर्सेज ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आएगा, ये आपको नीचे जो है वो मेंशन करना है। यानी HINDI में बोल दूँ, भूमि संसाधन विभाग जो है किस मंत्रालय के अधीन जो है कार्य करेगा, ये आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद यहाँ पर एक अपडेट है एनआरसी को लेकर, बहुत ज़्यादा अपडेशन रहती है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स करके। असम के अंदर ये एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई और वहाँ पर बहुत सारे लोगों को जो है वो रजिस्ट्रेशन नहीं किया गया। लगभग 19 लाख ऐसे लोग हैं जो कि एनआरसी हुई उससे एक्सक्लूड कर दिए गए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने असम गवर्नमेंट को ये लिखा कि इमीडिएटली जो है रिजेक्शन स्लिप्स जो है रिलीज़ की जाए। रिजेक्शन स्लिप्स रिलीज़ करने का मतलब क्या होता है कि वो एक तरीके से क्लेम कर सकते हैं जो कोर्ट्स के अंदर कि हमें रिजेक्ट किया गया है, किस वजह से किया गया है, इस वजह से, और ये अपडेशन दी गई है। इनके अलावा इस एक्सरसाइज को लगभग पाँच साल कंप्लीट होने को है और लगभग बारह करोड़ जो रुपये इसमें खर्च हो चुके हैं। इसके अलावा इसी पेज पर जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो है कोविन के अपग्रेडेशन को लेकर। कोविन बेसिकली क्या है, कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीनेशन रोल आउट प्रोग्राम है उसके लिए एक पोर्टल, एक सॉफ्टवेयर बोल सकते हैं, जिसके थ्रू हमें रजिस्ट्रेशन करवाना होता है ताकि वैक्सीनेशन के दौरान जो है हमारे, हमारी अपडेशन हो और हमारा नंबर जो है वो एज़ पर सीक्वेंस दिया जा सके। इसमें बोला गया कोविन सॉफ्टवेयर को अपडेट किया गया, अपग्रेड किया गया और इसके थ्रू एक करोड़ जो है लोग डेली अब रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या एक करोड़ लोगों तक वैक्सीनेशन किया जा सकता है डेली बेसिस पर। अगर हम बात करें इसमें कैपेसिटी को बढ़ाया जाएगा और इसमें जो 45 ईयर से अबो के जो लोग हैं उनको कहीं ना कहीं इंक्लूड किया जाएगा। पहले ये था कि 45 से जो 59 का जो एज ग्रुप है उसमें केवल उन लोगों को जो कोमॉर्बिडिटीज या पहले से कोई डिजीज़ उनको है उनको वैक्सीनेट किया जाए। लेकिन अब क्योंकि कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़े हैं और भारत ने जो कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीनेशन थी, खासकर कोविशील्ड, जिसमें लगभग 92% कोविशील्ड ही वैक्सीनेट किया गया और लगभग 8% के आसपास जो कोवैक्सीन वैक्सीन को वैक्सीनेट किया जा रहा है, तो उसमें ये बोला गया कि अभी होल्ड पर रखा जाए, पहली प्रायोरिटी अपने सिटीजन्स को दी जाए। इसमें इसी चीज़ को अपग्रेडेशन किया गया कि 45 से ऊपर के जितने भी लोग हैं उनको वैक्सीनेट किया जाए और इसके लिए सॉफ्टवेयर की अपडेशन जो वो की गई है। कल भी अगर बात करें तो भारत में नंबर ऑफ़ केसेस जो है वो इंक्रीज हुए हैं और संडे को अगर आप देखें तो लगभग sixty two two thousand one hundred seventy four यानी नंबर ऑफ़ केसेस की बात करें तो लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। और इनके अलावा महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, पंजाब, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, इन स्टेट में जो है लगभग 81.46% यानी 80% केसेस केवल इन स्टेट में आ रहे हैं। ये स्टेटमेंट है यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे दो इन्फॉर्मेशन है जो हमें डिस्कस करनी है। पहला एक तरीके से एनालिसिस किया गया है जो पाँच स्टेट में इलेक्शन हो रहा है, जिसमें असम है, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, केरल और सॉरी एक यूटी है, चार स्टेट एक और एक यूटी जहाँ पर इलेक्शन हो रहा है, उनको एनालिसिस किया गया है कि उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ क्या है, इन्फ्लेशन क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है और भारत के कंटेक्स्ट में, ऑल इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में ये स्टेट कहाँ पर इनका डेटा जो है वो मैच करता है या कैरी फॉरवर्ड करता है, उसको हम थोड़ा डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बताया गया कि तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट है जो कि हाईएस्ट रेवेन्यू डेफिसिट स्टेट में से एक है इन इलेक्शन बाउंडिंग स्टेट्स के अंदर, और ये इकोनॉमी के, भारत की इकोनॉमी का 9% जो है अकाउंट करता है, ये रिपोर्ट शेयर करती है। इसमें बताया गया कि इसके अंदर एवरेज इकोनॉमिक ग्रोथ क्या रही फाइनेंशियल ईयर 16 से 20 के बीच में, इन्फ्लेशन क्या रही फरवरी 2021 में, और अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या कहाँ पर कितनी रही 2021 के अंदर फरवरी 2021, उसमें परसेंटेज में एनालिसिस किया गया। फॉर एग्जांपल सबसे ज़्यादा अगर बात करें एवरेज इकोनॉमिक ग्रोथ की तो असम के अंदर 8.6 रही और ये नेशनल एवरेज से भी ज़्यादा थी, और सबसे कम रही किसकी, केरला की। इकोनॉमिक ग्रोथ की बात की, की जा रही है 2016 से 2020 के बीच में।
अगर बात करें इन्फ्लेशन की, तो इन्फ्लेशन सबसे ज़्यादा अगर आपको कहीं देखने को मिलेगी तो वह है पुडुचेरी के अंदर 8% के आसपास, और नेशनल एवरेज रहा 5%। इन स्टेट में सबसे कम रही किसकी, 4.9% केरला की। अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें तो वो सबसे कम रही असम में और सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी वेस्ट बंगाल, सॉरी वेस्ट बंगाल में। लेकिन एवरेज की बात करें नेशनल एवरेज की तो सारे के सारे स्टेट, ये स्टेट या यूटी नेशनल एवरेज से कम ही है। तो इसके लिए कई सारे डेटा का एनालिसिस किया गया है, बजट डॉक्यूमेंट्स है, आरबीआई का है, पीआरएस लेजिस्लेचर का है, सीएमआई का करके है, इनका आपको डेटा देखने को मिलेगा। इन सब के अलावा अगर आप देखेंगे तो इसमें बोला गया है कि असम एक ऐसा स्टेट है जहां पर रेवेन्यू जो है सरप्लस देखने को मिला 2020-21 में। ये अपने आप में यूनिक है। जब कोविड नाइन्टीन का पूरा दौर था या एक फेज था, उस दौरान असम ने रेवेन्यू सरप्लस किया, मतलब एक तरीके से रेवेन्यू जो है उनका हो सकता था डेफिसिट हो, लेकिन इन्होंने सरप्लस अचीव किया। इनके अलावा पुडुचेरी का रेवेन्यू जो है सरप्लस, हालांकि उन्होंने 2020-21 का बजट जो है एक तरीके से उसके बारे में रिपोर्ट जो है अनाउंस नहीं किया गया, सर्वे उनका नहीं अभी हुआ क्योंकि पुडुचेरी की गवर्नमेंट जो गिर गई थी और इसके बाद इलेक्शन वहाँ पर हो रहे हैं। इनके अलावा केरला और वेस्ट बंगाल में रेवेन्यू डेफिसिट देखने को मिला। अगर बात करें हाईएस्ट एवरेज इकोनॉमिक ग्रोथ की तो असम में 8.6% की ग्रोथ रेट हुई। वेस्ट बंगाल और पुडुचेरी के अंदर जो है वो एज पर नेशनल लेवल थी, लेकिन केरला के अंदर जो है वो एज नेशनल लेवल से कम आपको ग्रोथ रेट देखने को मिलेगी। और इसमें बड़ा रीज़न ये भी माना जा रहा है कि 2018-19 में फ्लड की सिचुएशन बहुत ज़्यादा वहाँ पर देखने को मिली। इनके अलावा तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु में सर्विसेज सेक्टर जो है 51% के आसपास रोल प्ले करता है, इंडस्ट्री 38% और एग्रीकल्चर जो है वो 11% के आसपास रोल प्ले करता है। ये नेशनल एवरेज से कहीं ना कहीं वो अब वो आपको देखने को मिलेगी 8% की जो ग्रोथ रेट है तमिलनाडु में। अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें तो इन सभी में जितने भी स्टेट यूटी है जो जहाँ जो यहाँ पर डिस्कशन किए जा रहे हैं उनमें नेशनल एवरेज के कंपेयर में कम आपको देखने को मिलेगी। और इन्फ्लेशन में बात करें तो तमिलनाडु में 7.2% है, जो कि नेशनल एवरेज 5% से ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। सॉरी, यहाँ पर आप देखेंगे 7.2% तमिलनाडु है और ये नेशनल एवरेज से ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। इनके अलावा तमिलनाडु का जो एक तरीके से high quantum of out outstanding debt है वो भी कहीं ना कहीं सस्टेनेबल है और इसने एक तरीके से जो भी लिमिट थी इस पर, लेकिन डेट बर्डन जो है वेस्ट बंगाल और केरला का वो अबो the limit है, इसकी इस तरह की रिपोर्ट दी गई है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन है इन पर्टिकुलर स्टेट में। हालांकि ज़रूरी नहीं है कि एग्जामिनेशन में पूछा ही जाए, लेकिन हो सकता है कि आप कुछ फैक्चुअल चीज़ों को मेंशन कर सकते हैं एज एन एग्जाम्पल, राइट, तो वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद ये जो आर्टिकल है the game of checks and balance करके, ये मंडे को अनअकैडमी वालों का एक आर्टिकल आता है और जो पर्टिकुलर टॉपिक पर ही डिस्कस करते हैं एक तरीके से या अपना एक व्यू पॉइंट रखते हैं, तो इसको हम देखेंगे।
तो इसमें सबसे पहले बताया गया, ever wondered what laws maintained a check on the government for the smooth functioning of, of our country, here is a quick refresher करके दिया गया। यानी चेक्स एंड बैलेंस करके ये आर्टिकल है और इसी पर्टिकुलर टॉपिक पर ये मेंशन करती हैं, जिनका नाम है दीपिका रेड्डी मगम, ये अनअकैडमी एजुकेटर है। इन्होंने कहा कि गवर्नमेंट चाहे कोई भी हो, चाहे वो मोनार्ची, मोनार्ची हो, ऑटोक्रेसी हो, डेमोक्रेसी हो, वहाँ पर ये एक फैक्ट है कि सो, जो ह्यूमंस है वो सोशल, उसके सोशल विंग्स डिफरेंट हो सकते हैं और एक दूसरे से उनकी अपीयरेंस डिफरेंस हो सकती है, एस्पिरेशन डिफरेंस हो सकती है, प्रेफरेंस डिफरेंस हो सकती है, टेस्ट डिफरेंस हो सकती है और पावर को होल्डिंग को लेकर भी डिफरेंस देखने को मिल सकता है। इन्हीं सब चीज़ों को या रेगुलेट करने के लिए रेगुलेट करने के लिए उनके बिहेवियर को, उनके प्रोटेक्ट करने के लिए उनको कहीं ना कहीं एक एक फंक्शनिंग जो होती है वो करते हैं। इनके अलावा गवर्नमेंट को इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना पड़ता है कि जो भी इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट फॉर्म किया जाए वो इस बात को अफर्म करे किसी भी देश के लिए कि वो लॉ मेकिंग करे, लॉ को इन्फोर्समेंट करे या उसको एडजस्टेशन करे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन था एडजुडिकेशन या एडजुडिकेशन, कई वर्ड्स मुझे पर्सनली बहुत प्रॉब्लम करते हैं और मैं इनको ठीक करने की कोशिश कर रहा हूँ, उम्मीद है कि जल्द इम्प्रूवमेंट इसमें देखने को मिले। तो ये कुछ फंक्शंस हैं जो किसी भी गवर्नमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और इन फंक्शंस को एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव या जुडिशरी, इनके रोल्स को कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर आर्टिकल में आपको एनालिसिस करते हुए देखने को मिलेगा। इसी पीरियड के अंदर बताया गया किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन में, फॉर एग्जांपल अगर हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखें तो किसी भी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में इन फंक्शंस के बारे में मेंशन किया जाता है। भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी ये मेंशन किया गया है और लेजिस्लेचर जो है वो एनेक्ट करती है किसी भी लॉ को, एग्जीक्यूटिव जो है एनफोर्स करती है और जुडिशरी जो है वो किसी भी डिस्को डिस्प्यूट को क्या उसकी वैलिडिटी है जुडिशियल, उस चीज़ को एनालिसिस करती है। और इस तरह के जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये कहीं ना कहीं एक डॉक्ट्रिन थी जो कि separation of power separation of powers की दी गई थी एटीन सेंचुरी के फ्रेंच फिलोसोफर जो थे मोंटेस्क्यू द्वारा। उन्होंने ये बोला था कि किसी भी चीज़ में म्यूचुअल एक्सक्लूसिवनेस जो है वो इन थ्री ऑर्गन्स की जो है वो हो सकती है, हो नहीं भी हो सकती है। कई बार देखने को मिला कि जैसे हमारी एग्जीक्यूटिव और जो एग्जीक्यूटिव और जो लेजिस्लेचर है इसका कहीं ना कहीं सेपरेशन इतना नहीं देखने को मिलता, क्योंकि हमारे एग्जीक्यूटिव में मोस्टली वही होते हैं जो लेजिस्लेचर के अंदर, या कह सकते हैं अगर आप देखेंगे जितने भी मंत्री बनते हैं या मिनिस्ट्री बनते हैं वो वही होते हैं जो मेंबर ऑफ the house होते हैं, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की बात करें या सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें। अगर भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ प्रोविजंस को अगर आप एनालिसिस करेंगे तो यहाँ पर मेंशन किया गया है कि जैसे आर्टिकल 50 है उसमें बताया गया कि स्टेट जो है वो इस तरह के स्टेप जो है।
आर्टिकल 50 डायरेक्ट करता है कि state to take step to separate the judiciary from the executive. ये क्वेश्चन पूछा भी गया था यूपीएससी में कि जो जुडिशरी है उससे एग्जीक्यूटिव को सेपरेट करने के लिए स्टेट जो है वो इसमें स्टेप उठा उठा सकता है, राइट। इनके अलावा आर्टिकल 74 और 163 के अंदर ये रिस्ट्रिक्ट किया गया है कोर्ट्स को कि वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो कि जो सजेशन देते हैं, एडवाइस देते हैं प्रेसिडेंट और गवर्नर को, उसके बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं। आर्टिकल 122 और 212 यानी 122 और 212 इसमें रिस्ट्रिक्ट किया गया है कोर्ट्स को कि वो किसी भी पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर की जो जो प्रोसीडिंग होती है उसको क्वेश्चनिंग करें। इसके अलावा आर्टिकल 121 और 211 के अंदर रिस्ट्रिक्ट किया गया है जो पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर को कि वो किसी भी जुडिशियल कंडक्ट को वहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकते, एक्सेप्ट अगर किसी जज के खिलाफ जो है रेजोल्यूशन लाया जाए उनको हटाने के मामले में, इस चीज़ को छोड़ के कोई डिस्कशन यहाँ पर नहीं हो सकता। आर्टिकल 361 के अंदर जो है वो कहीं ना कहीं ये मेंशन किया गया कि किसी भी प्रेसिडेंट और गवर्नर को वो आंसरेबल नहीं किया जा सकता किसी भी कोर्ट में जब वो ऑफिस के अंदर होते हैं, या कह सकते हैं कि वो जब उस पोस्ट को होल्ड कर सकते, होल्ड कर रहे हो। तो इसीलिए चेक्स एंड बैलेंस इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी कंट्री को इंश्योर करने के लिए इन फंक्शंस को। इसके अलावा जो पावर ऑफ जुडिशरी है वो एक्सरसाइज करती है जुडिशल रिव्यू को ओवर लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव एक्शन, जो भी एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर एक्शन होंगे उनको जुडिशरी जो है वो रिव्यू करती है क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनली सही है नहीं है। और जुडिशरी जो है इस तरह के प्रोसीजर जो लॉ द्वारा प्रोसीजर एस्टेब्लिशमेंट किया गया उसको फॉलो करने के लिए बाउंड है। जजेस का जो अपॉइंटमेंट होता है और जो वो एग्जीक्यूटिव हेड द्वारा होता है और उसका जो रिमूवल है उसके लिए भी एक बाकायदा प्रोसेस बताया गया। तो ये कुछ चीज़ें हैं, यानी तीनों के बीच में जो सेपरेशन ऑफ पावर है, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, लेजिस्लेचर हो या जुडिशरी हो, उसको मेंशन किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर और उसी के अकॉर्डिंग जो वो फंक्शन करते हैं, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर टेन पे एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में डिस्कस किया गया, जिसमें बोला गया ट्वेंटी सेवन माइग्रेटरी बर्ड जो है वो उनकी डेथ हुई है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश के अंदर। और ये माना गया कि इसका एक रीजन है एवियन इन्फ्लुएंजा, राइट। और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, ये Pong dam wild life sanctuary area जो हिमाचल प्रदेश के अंदर है। 25 मार्च के बाद अब तक जो है लगभग कई ट्वेंटी सेवन माइग्रेटरी बर्ड्स की यहाँ पर डेथ हुई है। और इसके जो बड़ा रीजन है एवियन इन्फ्लुएंजा, यानी एवियन इन्फ्लुएंजा का जो साइंटिफिक एक तरीके से नाम दिया जाता है, इनको कोडिंग की जाती है, वो है H one N H five N one से या एच फाइव एन एट करके, ठीक है। तो कई सारे क्वेश्चन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से लेकर रिलेटेड, नेशनल पार्क से रिलेटेड, बायोस्फीयर रिजर्व से रिलेटेड पूछे गए हैं, पूछे जा सकते हैं और मैचिंग में भी हो सकते हैं, या रामसर साइट्स को लेकर क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। तो वेटलैंड साइट्स को लेकर वो हमें ध्यान रखना है। इनके अलावा यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन है और ये इन्फॉर्मेशन क्या है, India attends Myanmar parade. Myanmar के अंदर एक मिलिट्री की परेड होती है 27 मार्च को। इस तरह की एक रिपोर्ट बताएगी कि भारत की फोर्स ने भी वहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट किया या भारत ने उसमें पार्टिसिपेशन किया। इसके अलावा Russia, China, India, Pakistan, Bangladesh, Vietnam, Laos और थाईलैंड, वहाँ पर भी उनके रिप्रेजेंटेटिव देखने को मिले। हालांकि रिपोर्ट को अभी कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन जहाँ पर पूरी दुनिया या कह सकते हैं कुछ खासकर यूएन नेशन, यूनाइटेड नेशन के कई सारी कंट्री जो है म्यांमार के अंदर जो पावर को कैप्चर किया गया है म्यांमार की गवर्नमेंट के द्वारा, उसके खिलाफ एक तरीके से जॉइंट हुए हैं। लेकिन इस तरह की रिपोर्ट्स अगर आ रही है तो ये कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है, कहीं ना कहीं अपने लेवल पर एक, हालांकि कंफर्म नहीं किया गया, लेकिन ये रिपोर्ट जो है वो भारत के कॉन्टेक्स्ट में एक अलग तरीके की नज़रिया है, क्योंकि भारत जो है जनरली इस तरह की सिचुएशन में जहाँ पर सेंसिटिव सिचुएशन हो वहाँ पर पार्टिसिपेशन नहीं करता। तो ये रिपोर्ट दी गई है, ऑफिशियली नहीं है, लेकिन ये रिपोर्ट के बारे में मेंशन किया गया है। इसके बाद फॉरेन अफेयर जो कि लास्ट पेज होगा, इसके बाद बिजनेस पेज आज आया नहीं है। तो यहाँ पर आप देखेंगे म्यांमार के अंदर लगभग हंड्रेड लोगों की जो डेथ हुई और ये नंबर जो है बहुत बड़ा भी हो सकता है क्योंकि एग्जैक्ट नंबर दिया नहीं जाता। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन ने कहा है कि इस तरह की चीज़ें जो इमीडिएटली रोकी जानी चाहिए और जो लीथल फोर्स यूज़ की जा रही है सिविलियंस के ख़िलाफ़, ये कहीं ना कहीं चैलेंज है। इनके अलावा यहाँ पर ये भी माना गया कि किसी व्यक्ति के अगर फनरल में लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके ऊपर भी फायरिंग की जा रही है, तो ये एक वर्स्ट सिनेरियो आपको देखने को मिलेगा। इनके अलावा एक एथनिक ग्रुप के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया, वो है एथनिक केरिन करके, और ये बेसिकली ईस्टर्न जो म्यांमार का ईस्टर्न पार्ट है वहाँ पर ये पार्ट एक तरीके से कई टाइम से ये जो केरेन नेशनल यूनियन है ये एक ऑर्गेनाइजेशन जो फाइट कर रहा है डिकेड से म्यांमार की सेंट्रल गवर्नमेंट से कि उनको एक ऑटोनॉमी दी जाए। तो कई बार क्या होता है कि इस तरह के जो एथनिक्स ग्रुप्स हैं, जिसमें मैंने कई बार बोला है कि चाहे वो केरेन हो, चाहे वो उइगर हो, चाहे वो यजीदी हो, हाउती हो, रोहिंग्या हो, कुर्द हो, ये क्वेश्चन कई बार यूपीएससी पूछती है और आने वाले टाइम में भी आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे फिलीपींस और चाइना के बीच में जो टेंशन है वो किस चीज़ को लेकर है, स्पार्टली आइलैंड में या साउथ चाइना सी में कुछ वेजल्स जो है चाइनीज़ के हैं और वो उन्होंने अपने वापस करने से मना कर दिया, तो फिलीपींस ने इसके जवाब में अपनी एयरफोर्स को पेट्रोलिंग करने के लिए वहाँ पर तैनात किया और ये डिस्प्यूट जो है कहीं ना कहीं इंक्रीज हो रहा है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। स्पार्टली और दो आइलैंड जो मेजरली मैं डिस्कस करता हूँ कई बार, ये है साउथ चाइना सी और इसमें दो मेजर आइलैंड है जो कि डिस्प्यूटेड आइलैंड कह सकते हैं, एक है पार्सल और एक है स्पार्टली। इसमें इशू क्या है बेसिकली, ये जो पूरा एरिया है, चाइना ये बोलता है कि ये पूरी की पूरी टेरिटरी हमारी है, लेकिन जो बाकी स्टेट है, जो कंट्री है, वो ये बोलते हैं कि ये जो है वो जॉइंट एक तरीके से, ऐसा नहीं कि पर्टिकुलर किसी स्टेट की ये टेरिटरी है। इनके अलावा फिलीपींस ने बोला है कि ये कहीं ना कहीं उनका जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उसका वॉल्यूशन है। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स का मतलब क्या है कि United Nation Convention Law of Sea के अंडर लगभग जो एक, एक होती है, अगर आप देखेंगे जो यहाँ पर किसी भी कंट्री की जो बाउंड्री होती है उसका 12 नॉटिकल मील्स उस वो होता है उनकी खुद की बाउंड्री। इसके बाद जो 200 नॉटिकल मील का होगा उसको बोलते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स। वहाँ पर वो एक तरीके से एक्सप्लोरेशन कर सकते हैं, रिसोर्स को एनालिसिस कर सकते हैं, कहीं ना कहीं स्टडी कर सकते हैं। ये कुछ चीज़ें होती है जिसमें मेंशन किया जाता है। तो यहाँ पर ये उनका वॉल्यूशन इस तरह की स्टेटमेंट दी गई फिलीपींस के द्वारा और ये इशू जो है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ। इनके अलावा ये एक इन्फॉर्मेशन आई इंडोनेशिया में कि वहाँ पर सुसाइड बॉम्बर्स ने चर्च के बाहर एक अटैक करने की कोशिश की, या ब्लास्ट हुआ। और इस वीडियो को प्रशांत धवन सर ने अपने वर्ल्ड अफेयर चैनल पर जो है वो डिस्कस भी किया है, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर बेसिकली इस तरह के अटैक जो है वो ऐसा नहीं कि पहली बार हुआ। इंडोनेशिया जो है वो लगातार मिलिटेंसी को फेस कर रहा है। लगभग 202 लोगों की वहाँ पर हत्या हो चुकी है जब 2002 में बाली आइलैंड पर अटैक किया गया था, और ख़ासकर फॉरेन टूरिस्ट में। दुनिया की सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी वाला देश, और यहाँ पर ये ईस्टर से पहले यानी वहाँ पर क्योंकि जो क्रिश्चियन है वो बहुत ही माइनॉरिटी में होंगे और इस तरह की चीज़ें जो हो रही है, यानी टेररिज्म जो है वो केवल एक कंट्री का मामला नहीं है, पूरी दुनिया जो है टेररिज्म से इम्पैक्ट हो रही है। इसीलिए बोला जा रहा है कि इसके लिए जॉइंट एफर्ट जो किए जाने चाहिए। इसके बाद यूनाइटेड नेशन ने चाइना को ये कहा कि अनरिस्ट्रिक्टेड होना चाहिए जिनजियांग प्रोविंस के अंदर जो विजिट या उइगर कम्युनिटी के खिलाफ जो भी एक्शन हो रहे हैं उनको एनालिसिस करने के लिए यूनाइटेड नेशन की विजिट जो है वो होगी, होनी चाहिए। कहाँ पर जो चाइना का जिनजियांग प्रोविंसेज है या कह सकते हैं कि जो एरिया है उसके आसपास उनको देखा जाए कि सिचुएशन फ़िलहाल ग्राउंड पे कैसी है, खासकर जो उइगर कम्युनिटी है। ये माना जा रहा है कि उनको कहीं ना कहीं फोर्स किया जा रहा है वुमेंस को स्टेरिलाइजिंग करने के लिए या उनको लेबर के अंदर फोर्स किया जा रहा है। इसी चीज़ को लेकर दुनिया भर के जो देश है, चाहे यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स की बॉडीज हो या जो कंट्रीज है जिसमें अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया, वो एलिगेशन लगाती है कि कहीं ना कहीं इनके ऊपर एक मास, एक तरीके से मास लेवल पर जेनोसाइड किया जा रहा है चाइना के द्वारा, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है। और अगर आप मैप में कुछ चीज़ें देखेंगे तो इंडोनेशिया एक इंपॉर्टेंट कंट्री है। इंडोनेशिया एक आइलैंड कंट्री है और बिल्कुल इक्वेटर के जस्ट बीचों बीच एक कंट्री आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर बिल्कुल ये देखोगे आप छोटे छोटे टुकड़ों में आइलैंड्स में कंट्री डिवाइडेड है। और यहाँ पर इस तरह की घटनाएं हुई है कि टेररिस्ट अटैक किया जा रहा है या चर्च पर या माइनॉरिटी माइनॉरिटी के जो एक तरीके से रिलीजियस प्लेसेस है उनके आसपास अटैक करना, ये कहीं ना कहीं चैलेंजिंग है पूरी दुनिया के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए भी। ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी आज के द हिंदू के इस न्यूज़पेपर में। अगर कल का वीडियो, कल न्यूज़पेपर पब्लिश हुआ तो डेफिनेटली वीडियो आएगा, नहीं हुआ तो फिर हम बात करेंगे परसों, ठीक है। Thank you, जय हिंद।